और विलारा आपको सुनाते हैं मोधित सरकार 3.0 के 300 दिन पूरे होने पर दिता का माहूल आया है और नित्यों के सातत्य को भी हमने अनुभव किया है और नित्यों की दिशा, नित्यों की घती और नित्यों को क्रियानवन करने की सटिक्ता ये तिनों दस साल तक बरकरार रखकर ग्यारवे साल में प्रवेश करना मैं मानता हूँ बहुत कठीन है दुनिया के कई देशों में भी देखागा है जहां एक प्रकार से वाइबरंट लोक तंत्र है वहाँ पर ऐसे बहुत कम ही उदान दिखाई पड़ते हैं और इसका कारण है कि दस साल में देश की बाहरी सुरक्षा देश की आंतरिक सुरक्षा और देश की रक्षा प्रणाली इसको मजबूत करकर एक सुरक्षित भारत बनाने में नरेंद्र मोधी सरकार ने बहुत बड़ी सफलता मोधी जी के नित्रूत में प्राप्त की हैं सिक्सा के अंदर आमुल चूर परिवर्थन हमारे चीर पुरातन सिक्सा सैक्सिनिक मुल्यों को समाहित करते हुए हमारी भासाओं को गवरनवाईत करते हुए और आधूनिक से आधूनिक सिक्सा को समाहित करते हुए नई सिक्सा निती लाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किय जब मेकिन इंडिया का नारा दिया गया, काफी लोग इसका मखोल उडाते थे, मगर आज मैं बहुत फक्र के साथ कह सकता हूँ, कि भारत पूरी दुनिया में उत्पादन का सबसे चहेता केंडर बन चुका है और यह वास्तविक्ता है। इकोनोमिके 13 के 13 पेरामिटर्स में चाहे बैंकिंग हो, चाहे मुद्रास्पिती हो, चाहे विकासदर हो, हर पेरामिटर में हमने डिसिप्रिन लाई हैं और प्रगती भी की हैं। भारत की विदेशनिती में मेरे जैसे कई लोगों को रीड की हड़ी दिखाई नहीं पड़ती थी। अब भारत की विदेशनिती में रीड की हड़ी दिखाई पड़ती हैं। दस साल में देश के साथ करोड गरीबों को एक ही दस साल में घर, सोचाले, गैस, पीने का पानी, बीजली, पांच किलो मूत का नाज और पांच लाग तक की स्वास्त की सुविधायें देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है। और हमें लक्स लेकर चले हैं कि अगरी बार जब चुनाव में जाएंगे इस देश में कोई व्यक्ति घर बगर का नहीं होगा। युवाओं के लिए धेर सारे मौके तरासे गए हैं। आज भारत का युवाओं भारत के नए प्लेटफॉम पर खड़ा होकर विश्व के युवाओं के साथ दो दो हाथ तो मोधी सरकार 3.0 के सौधिन पूरे होने पर यह संबोधन आप यहां पर सुन रहे थे केंद्री ग्री मंत्री अमिच्छा का और मोधी सरकार द्वारा के गए कामों का जिक्र उन्होंने किया है हम एक्सपोर्ट की स्थिति में आएंगे और किसान की माली हालत भी सुद्रेगी अमरुत काल का जब वर्स आया मैं इसका साक्से हूँ कई सारे सुझाव आये थे और मोधी जी ने हमेशा की तरह अपनी अनूठी स्टाइल से अमरुत काल के वर्स को इस तरह से मनाया कि जब अमरुत काल का वर्स समात हुआ तो अमरुत काल सुरू हुआ और 140 करोड लोग 2047 में महान भारत की रतना के संकल्प के साजीदार बने और भारत के विकास की यातरा के भी साजीदार बने एक प्रकार से 140 करोड की जनता को इतने महान लक्स के साथ जोड़ना ये बहुत वड़े विश्वस्नी अता का प्रमान है जो मोदी जी में देश की जनता देखती है तीसरे मेंडेट के बाद 100 दिन समाप्थ हो रहे हैं 100 दिन में लगबग लगबग 15 लाग करोड रुपे की परियोदनाओं को चालू किया गया है 100 दिन को मैंने 14 स्तंबो में बाटा है मैं एक एक करकर सब के लिए कुछ न कुछ कहना चाहूंगा इंफ्रास्ट्रक्चर का जहां तक सवाल है 100 दिन में 3 लाग करोड की परियोदनाओं हमने घोसित भी किया इंप्लिमेंटेंचन भी शुरू हुआ है माराश के वद्वान में 76,000 करोड की लागत से आपको बता है जब से हमने BGP को वोट दिया हर्याना से बिमारिया फेलाने वाले 99.9% किटानूओं का खात्मा हुआ जैसे कि ब्रस्टाचारी, अत्याचारी, जमीन के लुटेरे, बेटियों की दुश्मन, इत्यादी आगे भी ऐसे ही किटानूओं का सफाया करते रहेंगे नॉन स्टॉप नॉन स्टॉप पिकास, BGP पर विश्वास जाएगी 50,600 करोड की लागत से भारत के बड़े रोडों को भी बढ़ाने का नेनाय नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है वारानसी में लाल बादूर सास्त्री इंटरनेशनल एरपोर्ट, पस्यम मंगाल में बागडोगरा, बिहार में बिहिटा में उन्नयन और अगत्ती और मिनी कोई में नवी हवाई पट्टी बना कर परियतन को बड़ावा देने के लिए आगे बड़े हैं बैंगलोर मेट्रो के फेज तिन, पुने मेट्रो, धाने इंटिग्रर रिंग मेट्रो और कई सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट भी हमने इस वाद दिन में आगे बड़ा है किसानों को और कुशी का जहां तक सवाल है सत्तरवी की प्रदान मंतरी किसान सन्मान योजना की साड़े नौ करोर किसानों को बीस जार करोड रुपया वित्रित किया गया और अभी तक कुल 12 करोड 33 लाग किसानों को 3 लाग करोड रुपया वित्रित किया गया है खरीब फसलों का MSP बढ़ाया गया है मैं MSP पर जरूर कहना चाहूंगा कि आप लोग भी आंकरों का ध्यान करियेगा UPA सरकार और कंग्रेस की राज्य सरकारों से कई गूना ज्यादा MSP की खरीदी भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने की है हमारी NDA सरकार ने की है यही बताता है कि यह सरकार किसानों के हीतों को समर्पित है मक्के से इथेनल के उत्पादन के लिए सहकारी चीनी मिलो के इथेनल उत्पादक इकाईयों का मल्टिफिड इथेनल इकाईयों में रुपानतरन किया गया है अब रुनकेवल गन्ने के रस से मक्के से भी इथेनल उत्पाद कर पाएंगे तो जिस वक्त देश में चीनी की जरूर्यात होगी तब गन्ने का रस का उपयोग नहीं होगा, मक्के का उपयोग होगा और चीनी ज्यादा होगी तब चीनी के रस से इथेनोल बनेगा हमने प्याज और बासमती चावल की नियतम निरियात मुल्य MEP को हटा दिया गया है, प्याज पर निरियात सुल्क 40% से 20% करा है और एग्री शोर नाम का एक नया फंड लॉंच करने का भी हमने काम किया है मध्यमवर्ग को भी इसोव दिनों में कई सारी राहत दी गई है, टेक्स राहत साथ लाग तक की आई पर अब कोई टेक्स नहीं लगेगा वन ड्रेंक वन पेंसन का तीसरा वर्ज संसकरन लागू कर दिया गया है और तीन करोड घर प्रदानमंत्री आवास योधना के तहट स्विक्रूत किये गए हैं सहरी योधना के तहट एक करोड घर और ग्रामे इलाकों में दो करोड घर प्रदानमंत्री सुर्यगर मुप्त बिजली योधना एक प्रकार से 24 के बीच दोजार 24 के भी धाई लाक से ज्यादा गरों में सवर उर्जा का सिस्टिम अब तक लग चुका है एक अनूठी योधना है जिससे मध्यमवर के परिवारों का बिजली का बिलतो मुप्त होई जाता है साथ में सवर उर्जा के हमारे लक्स की पूर्टी के लिए भी वो कंट्रिब्यूट करते हैं PME Bus सिवा Environment Friendly System तयार करने के लिए लगबग 3400 करोड की सहायता से हमने PME Bus सिवाओ की स्विकृति दी है और स्टार्ट अप को वित्ति रहत और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप पर 31% का बोज़ डालने वाले एंजल टेक्स को समाप्त करने का भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने दिया है National Industrial Corridor Development Program के तरह बार इंडस्ट्रियल जौन बनाए जाएंगे जो बार इंडस्ट्रियल जौन बनाए जाएंगे वो कहीं न कहीं बड़े National Highway से लिंक होंगे इसके आसपास होंगे इसनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहट बारा इंडस्ट्रियल जौन देश के हर्क शेत्र में बनाने का हमने नेनय किया है सबसे महत्वपूर नेनय मद्यमवर के लिए मुद्रा रोन की सिमा दस लाग से बढ़ा कर बीस लाग कर दी गई है छोटे व्यापारियों और छोटे उद्यमयों को बिना गैरंटी से इससे रून मिल पाएगा और उनके व्यापार को नई सरलता और सामर्थ दोनों मिलेगा ससक्त युवा एक किसी भी देश के विकास की प्राथ्मिक सर्थ हैं दो लाग करोड के PM पेकेज की घुशना हमने की है जो पांच साल में चार करोड डस लाख युवाओ को इसका लाब पहुचने वाला है एक करोड युवाओ को टॉप कंपनी में इंटर्णसिप के अउसर एलाउंस और एक मुष्ट सहायता रासी देने का भी नेनय हमारी सरकार ने किया है केंद्र सरकार ने भी लगबग लगबग कई हजार नियुक्तियों की घुशना की है कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ा कर 11,11,000 करोड तक पहुचाना यह अपने आप में एक मिल का पत्थर है इससे कई युवाओ को रोजगारी के नए अवसर पैदा होंगे और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी मजबूत होगा PLI स्कीम और 12 इंडेस्ट्रिल जोन के विकास से भी तजग्य युवाओ की नौकरियों का स्रूजन होगा स्टार्ट अप और MSME के लिए जो वित्य प्रोस्ताहन हमने दिया है वो भी युवाओ के लिए कारगर साबित होने वाला है दिन दयाल अंतियोदय योधना के तहट 10 करोड से अधीक महिलाओ को संगठीत कर 90 लाग से अधीक स्वयम सहायता जूत बनाए गए हैं और लगपती दिदी योधना के तहट 11 लाख नई लगपती दिदियों को ये 100 दिन में प्रमान पत्र दिया गया है एक करोड से अधीक लगपती दिदियां पतिवर्स एक लाख रुप्या सालाना कमाई कर रही हैं ये महिलाओ के लिए एक लाख का रासी एक स्वप्न मना जाता था आज हो स्वमान के साथ अपना जीवन जीदे इसके साथ परियटन दिदियों जो गाईर का काम करेगी परियटन मित्रों और ड्रॉन दिदी के माध्यम से सेल्प हेल्प ग्रूप और युवाओ को परियटन से जोडने का काम भी हमने किया है प्रदानमंत्री जन जातिये उन्नत ग्राम अभियान इसके तहट 63,000 जन जातिये गाउं का पूर्ण विकास किया जाएगा जिसे 5 करोड आदिवासियों की आर्थिक स्तिति में सुधार आएगा ये योधना के तहट गाउं को प्राथमिक जर जाएगा अनुसरी जन जाति के दिव्यान व्यक्तियों के लिए तीन लाख नए पहचान प्रत्र एक अभ्यान चलाकर एक स्वा दिन में दिये गए एक लव्या मॉडल आवासियों विध्यालय एक नए पहलू के साथ नए आयामों के साथ फिर से इंट्रिद्यूज हो रहा है वकप संसोधन विधैक दोजार चौबीस वकप संपत्यों के प्रबंदन और संदक्षन और उसके दुरूपयोग तीनों को कमिटेड है और आने वाले दिनों में पार्लामेंट में इसको पारित किया जाएगा आयुशमान भारत योधना अजदेश के कई करोड लोगों क जीवन का सरल जीवन का आधार बनी हुई है पांच लाग तक का स्वास्त से जुड़ा सभी खर्चा एंडिये की नरेंद्र मोधी सरकार उठा रही है और ये पदान मंत्री जी का बड़ा महतो कांक्सी पोग्राम है अब जैसा हमने हमारे गोश्ना पत्र में वादा किया था सतर वर्स या उससे अधीक आयू के सभी व्रुद्ध नागरिकों को पांच लाग तक का मुप्त कवरेज दिया जाएगा इसमें जो घरीब घर में सतर साल से अधीक वाले लोग हैं उनको अपने कार्ड के अलावे और पांच लाग दिया जाएगा तो उनका कवरेज एक प् करोड परिवारों के छे करोड व्रुद्ध नागरिकों को इसका फाइदा मेगा इसमें आई की कोई सिमा नहीं रखी गई पचत्तर हजार नई मेडिकल सीटे बढ़ा कर हम मेडिकल एजूकेशन के लिए विदेश पर की निर्भरता को लगबग लगबग समाप्त कर देंग हमारी पूरी रिक्वार्मेंट एप पचत्तर हजार सीट बढ़ने के साथ ही पूरी हो जाएगी और इसके लिए हमने तीन साल का लक्स रखा है यह में ठीका करन के लिए उसको डिजिटल बनाने के लिए यूविन पॉर्टल भी यही सौ दिन में सुरू किया गया और देश के डॉक्टर की एक सेंट्रलाइज रिपोजटरी बनाने का काम भी इसी सो दिन में हुआ है 23 अगस्त को पहला अंत्रिक्स दिन मनाया गया है इससे कीशोरों को और युवाओ को अंत्रिक्स के खित्र में रूची लेने के लिए प्रोच्चाहन देने के लिए और उनका हैंड होलिंग करने के लिए धेर सारी योदना इस सुरू की गई अंत्रिक्स टार्ट अप के लिए एक हजार करोड के वेंचर कैपिटल फंड की योदना भी हुई आपदा प्रबंदन के लिए राश्टियत डेटाबेज और ग्रामिन भूमी रेकोर्ड के लिए भूवन पंचायत पोर्टल भी सुदू किया गया सेमिकंडक्टर गुजरात के सानन में सेमिकंडक्टर की इकाई स्थापित की गई और मैं आपको बड़े विश्वास के साथ बताता हूं कि आने वाले दस सालों में भारत सेमिकंडक्टर के क्षितर में एक बहुत बड़ा प्लेयर बनके उपरेगा लॉयन ओडर का जहां तक सवाल है पुराने बिटिशरों ने बनाए हुए अपराधिक कानूनों को बदल कर एक जुलाई दोजार चौबीस को तिन नए कानून इंप्लिमेंट किये गए भारतिये दंड सहिता भारतिये नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिये साक्स अधिन अधिनियम, भारतिये नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिये साक्स अधिनियम, ये तिनो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम के पूर्ति करने वाले कानून आने वाले दिनों में हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम को न केवल लोक भोग्य बनाएंगे, लोगों को न्याय मिलने का एक सरल रास्ता होगा समय पर न्याय मिलने की सरुवात होगी और मैं बड़े विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूं कि तीन साल के बाद जब इसका कम्प्लीट इंप्लीमेंटेंशन समाथ होगा हम दुनिया में सबसे अधुनिक क्रिनल जेस्टिस सिस्टिम रखने वाले देशों में से एक बन जाएंगे सहरी बाड प्रबंदन के लिए 6350 करोड रूप्य की नई योदना देश में पहली बार लाई गई लदाख में पांच नई जिले बनाए गए 25 जुन को समविदान हत्या दिन मनाने का फैसला करकर आने वाली पीडी को इमर्जनसी जैसे काले दोर से देश को न गुजरना पड़े इसलिए जागरूत करने का एक हमेशा के लिए प्रयास करने का नेना लिया गया पुर्वत्तर में हाइड्रो इलेक्ट्रो परियोधनाओं की मनजूरी दी गई लगबग 41 करोड उपिया के साथ और राष्ट्रिय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को सेकंट रेच को भी सुरू कर दिया गया मित्रो पियम मोदी जी का यूद के बीच में रूस और यूक्रेन की महत्वपूर यात्राओं पूरी दुनिया आज के साथ नजर गड़ा कर बैठी है पहली बार भारत में इनोशकों की विश्व धरोहर समीति की बैठक हुई आने वाले दिनों में इससे हमारी कई धरोहरों को वापिस लाने में हमें बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है आपदा प्रबंदन अधिनियम इसको 2024 में लोकसभा में पेश किया गया है और मैं मानता हूँ कि अर्बन फ्रड मैनेजमेंट अगनी समन सेवाएं ग्लेसियर जिल विसपोर्ट फ्लड और अन्यट डिजास्टर के मिटिगेशन के हितु यह जो आपदा प्रबंदन अधिनि हमला आया है वो सब जरूरियातों को आज के दिन की पूरा करें